हेलो स्टूडेंट्स, आज हम अभ्यास सागर का तीसरा अभ्यास और निर्मला सांप और सियाल पाठ का नाम है और जो व्याकरण का भाग हम पढ़ेंगे इसमें वो है संज्ञा व भेद। तो सर्वप्रथम हम जान लें कि संज्ञा है क्या। संज्ञा पता होगी तब तो हम उसके भेद जानेंगे, भेद यानी प्रकार, ठीक है। संज्ञा व भेद, तो संज्ञा और उसके कितने प्रकार हैं। तो देखिए, हम पिछली कक्षाओं में भी पढ़ चुके हैं कि संज्ञा क्या है। किसी का भी जब हम नाम लेते हैं, है ना, मैं साधारण वाक्य से शुरू कर रही हूँ। जब हम किसी का भी नाम लेते हैं या फिर उसकी जिस जिन शब्दों से किसी व्यक्ति के नाम या फिर स्थान या फिर जाति या फिर भाव का पता चलता है तो हम उसको क्या कहते हैं, संज्ञा। तो यहाँ पर नाम तो ठीक है, नाम संज्ञा में किसी का भी नाम, चाहे मेरा नाम है, आपका नाम है, राम है, श्याम है, कृष्ण है, कन्हैया है, कुछ ही कह लो, चाहे व्यक्तियों के नाम कहो, चाहे फूलों के नाम कहो, चाहे आप नदियों का नाम कहो, चाहे पेड़ वृक्ष जानवरों के नाम, लेकिन हम केवल नाम की बात कर रहे हैं तो वहाँ पर हम क्या कहते हैं कि ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ गया, ठीक है। और फिर देखिए, जैसे परिवार में माता पिता बच्चे भाई बहन, तो ये सब अलग-अलग है ना, इनके नाम क्या हो जाएंगे, इनके नाम व्यक्तिवाचक हो जाएंगे, लेकिन सब अलग-अलग, अलग-अलग जाति, इसको हम जाति कहेंगे, क्योंकि जाति यहाँ पर कोई क्षत्रिय या फिर ब्राह्मण ऐसी जाति नहीं है। जाति से मतलब है कैटेगरी, है ना। जैसे कहते हैं चलो भाई माताओं की लाइन अलग लगा दो, बच्चों की लाइन अलग लगा दो, है ना, पिता अलग लाइन में खड़े हो जाएं तो भाई अलग, बहन अलग, है ना, लकड़ी पत्थर ये सब अलग कर दें, है ना, पेड़ जानवर, तो ये क्या आ गई, ये जाति है, है ना, जिसको हम अलग कर सकते हैं। पेड़ों को हम अलग कर सकते हैं, फूल को हम अलग कर सकते हैं, है ना, लेकिन इन सब के नाम को क्या कहेंगे हम, तो वो व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाती है। जाति यानी कि अलग-अलग वर्ग में विभाजित कर देना, अलग-अलग कैटेगरी। अगर मैं आपको एक सामान इकट्ठा करके दे दूं, ठीक है, और मैं उसमें कहूँ, जैसे मैंने पेंसिल, पेन, रबर, है ना, सब इकट्ठा कर दिया और मैंने कहा इसको अलग कीजिए, तो ये भी जाति होगी। मैंने पेंसिल अलग कर दी, पेन अलग कर दिए, छांट के अलग अलग कर दिए, तो सबको मैंने अपनी अपनी कैटेगरी, अपने अपने वर्ग में रख दिया, तो ये जाति हो गई। और भाव क्या है? हमारे अंदर की फीलिंग्स, हमारे अंदर के जो भाव है, हमारे अंदर बहुत है ना, देखो गुस्सा भी आता है हमको, हम खुशी भी हो जाते हैं, हम दुखी भी हो जाते हैं, हम हैरान भी हो जाते हैं, है ना। और हमें कभी कभी क्रोध आता है, है ना। तो ये सब क्या है? ये हमारे भाव हैं, हमारी फीलिंग्स। तो इसको हम क्या कहते हैं? ठीक है, ये भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। तो सर्वप्रथम हमने क्या करना है, पहला ही प्रश्न है, पहला प्रश्न जो है, अगले पेज पे चलें, देखिए पहले प्रश्न में क्या किया गया है, जो वाक्य आपने पढ़े, जो हम वाक्य अभी पढ़ेंगे, पहला प्रश्न मैं प्रश्न इसलिए पढ़ रही हूँ ताकि क्लियर हो जाए उन वाक्यों में हमने करना क्या है। अभी जो वाक्य आप पढ़ेंगे ना, उन वाक्यों में से संज्ञा शब्द छांट कर लिखिए। तो अब हमने सबको इकट्ठा कर देना है, अब केवल नाम या जाति या भाव अलग अलग नहीं देखने हैं, हमने सबको इकट्ठा ही ढूंढना है। अब यहाँ देखेंगे, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये आपके सामने ये वाक्य दिए गए हैं। देखो, सयाल के पिता का नाम लहून भाई भोया था। सयाल की मुस्कान बहुत प्यारी है। झोंपड़ी के अंदर से उसकी माँ पुकारती है। निर्मला खुशी से उछल पड़ी। सयाल की बहादुरी देखकर निर्मला हैरान थी। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम इसको रेखांकित कर लेते हैं ताकि आप पहले जो प्रश्न है उसमें आप इसको लिख सकें। देखिए नाम, ये देखिए पहला ही क्या है, ये नाम है, ठीक है, ये आ जाएगा, है ना। फिर पिता भी क्या है, संज्ञा है, और उनका नाम क्या था, लहून भाई भोया, ठीक है। तो ये क्या है हमारे, ये संज्ञा शब्दों को हम रेखांकित कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ सयाल फिर से आ गया, लेकिन हम दोबारा लिखेंगे नहीं, रेखांकित हम कर लेते हैं। प्यारी झोंपड़ी, है ना, माँ, निर्मला, देखिए खुशी। अब ये इसलिए नहीं लगाएंगे क्योंकि ये क्रिया है, उछल पड़ी, है ना। सयाल आ गया फिर से नाम उसका, और और बहादुरी, फिर निर्मला आ गया और हैरान, है ना? तो ये भी भावी है। तो ये देखिए, ये हमारे सामने अब हो गए संज्ञा शब्द। सयाल, ठीक है, और पिता, लहुन भाई भोया। तो इसको आपने पूरा इनमें लिख लेना है इकट्ठे, ठीक है? जो आगे रिक्त स्थान है उसमें ये लिखना है, लेकिन सयाल एक ही बार लिखना, ये तीन बार नहीं लिखने की आवश्यकता है। एक बार सयाल, पिता, लहुन भाई भोया, प्यारी, झोंपड़ी, माँ, निर्मला, खुशी, बहादुरी, हैरान, ठीक है। निर्मला यहाँ पर दो बार आया तो हमने एक ही बार लिखना है। सयाल यहाँ पर तीन बार आया है, हमने एक ही बार लिखना है। और अगर जगह नहीं कहीं बचे तो पिता फिर ऑब्लिक करके माँ वहाँ पर लिख देना, ठीक है। चलिए, अब ये पहले प्रश्न तो हमारा क्लियर हो गया। इसमें हमने अब क्या भरना है, अब यहाँ पे हम लिखेंगे सयाल, पिता और ऑब्लिक करके माँ लिख देना, लहुन भाई भोया, प्यारी, झोंपड़ी, निर्मला, ठीक है, खुशी, बहादुरी, हैरान। अब मैं एक एक करके आपसे पूछूंगी। देखिए, हमने कहा अब इसको अलग अलग श्रेणियों में बांटना है, तो जितने भी नाम हैं हम उसको अलग कर लेते हैं। देखो नाम कौन कौन से आए थे, सयाल आया था, ठीक है, नाम हमारे पास कौन आया था, सयाल, ठीक है, चलो लिख देती हूँ सयाल। और निर्मला भी आया था हमारे पास नाम, ठीक है, निर्मला, और साथ ही साथ लहुन भाई भोया, तीनों नाम हो गए, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा हो गया, है ना। लहुन भाई भाई भोया, ठीक है। तो ये हमारे पास हो गए तीनों नाम। अब हम जातिवाचक संज्ञा यहाँ पर का है अलग। अब मैंने आपको क्या कहा था, देखो किसको अलग कर रहा है, माँ, पिता, ठीक है। तो ये सब हमारे क्या है, जैसे यहाँ पर लिखूंगी मैं, माँ आया था तो माँ जातिवाचक संज्ञा होगी, पिता, पिता भी जातिवाचक संज्ञा होगी। अगर यहाँ पर बच्चे होते तो बच्चे भी जातिवाचक संज्ञा में आते। झोंपड़ी भी जातिवाचक संज्ञा है, ठीक है।
झोपड़ी। और तीसरा यहाँ पर भाववाचक संज्ञा हमें कहा है, तो भाव क्या है? फीलिंग्स। तो फीलिंग्स इसमें देखो क्या क्या आई थी? खुशी, खुशी आया था, बहादुरी, ये भी भाववाचक है, बहादुरी। फिर हैरान, हैरान, और हमारे पास जगह नहीं बची तो हम यहाँ पर लिख लेंगे प्यारी, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास तीनों श्रेणियाँ आ गई। अब हमने तीनों को अलग-अलग कर दिया है ना। देखिए सयाल व्यक्तिवाचक में क्या आ गया, सारे नाम आ गए, सयाल, निर्मला, लहुन भाई, भोया, ठीक है। और जातिवाचक में क्या आ गया, माँ, पिता, झोंपड़ी। भाववाचक में खुशी, बहादुरी, प्यारी, ठीक है। अब देखिए, अब स्वयं आप इसकी परिभाषा बना सकती हो, नीचे दी गई परिभाषा को पूरा कीजिए, ठीक है। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति या क्या बच गया अब, या भाव, यहाँ क्या आ जाएगा, भाव के नाम को हम क्या कहते हैं, संज्ञा। तो संज्ञा की परिभाषा क्या बन गई, किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, जाति या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो अब प्रश्न चार, ये तो बहुत आसान हो गया अब, है ना। क्यों? क्योंकि अब इसमें से हमने व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्दों पर घेरा लगाना है, और व्यक्तिवाचक तो हम जान गए अब कौन से होते हैं, जितने भी नाम हैं, चाहे किसी के भी नाम हो, वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। वो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। हाँ, यहाँ देखेंगे, देखिए प्रश्न चार, नीचे दिए गए वाक्यों में व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो हमने सारे नाम, जितने भी नाम, चाहे वो शहर का नाम हो, चाहे किसी जगह का नाम हो, चाहे किसी व्यक्ति का नाम हो, चाहे पेड़ पौधे का नाम हो, या किसी बिल्डिंग का ही नाम हो, या मंदिर का ही नाम हो, तो हम उन सब पर घेरा लगाएंगे। तो यहाँ पर कौन कौन से हैं, देखिए, सयाल ने निर्मला को भाग जाने के लिए कहा, केवल व्यक्तिवाचक पर लगाना है। तो यहाँ पर कौन कौन से हो गए, तो यहाँ पर क्या हो गया? सयाल हो गया? बिल्कुल। और निर्मला? जी, क्योंकि ये नाम है है ना? अब दिल्ली और भारत तो बिल्कुल ये दोनों ही लगेंगे कि भारत देश का नाम है, दिल्ली उसकी राजधानी का नाम, पर नाम तो है ना। ताजमहल बहुत सुंदर इमारत है तो ताजमहल क्या नाम है ना इमारत का, इसलिए इस पर भी हम घेरा लगाएंगे। गंगा नदी का उद्गम गंगोत्री से होता है तो यहाँ पर नदी का नाम क्या है? गंगा, ठीक है। उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री। ठीक है। तो यहाँ रीना, पूजा और सीमा में गहरी दोस्ती है तो ये तीनों ही नाम हो गए ना, रीना, पूजा और सीमा, ठीक है। तो आज हम केवल व्यक्तिवाचक संज्ञा तक करते हैं, कल हम बाकी दो भेद जो हैं वो पढ़ेंगे। तो आज पहला भेद आपको क्लियर है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। चाहे शहर, स्थान, वस्तु या किसी व्यक्ति का नाम, किसी का भी नाम हो, सभी व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं। तो आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे हम अगले वीडियो के साथ। तब तक धन्यवाद।